हैल फरेंट स्वागतमर जी एसम राके चैंपर तो फरेंट आज हमारे पास एक जीओ का फोन आया है और किसी बंदी ने साइद देश का चार्जिंग जैक लगाने टाइम इसके जो आठ का बटन और जीरो का बटन है बो जड़ से ही खतम कर दिया है कुछ लोग मार्केट में क जगा मौममत्ती या पर लाइटर से जैक चैंज करते हैं तो वहाँ पर चैंज करने का तरीका थोड़ा अलग होता है बट हर कोई नहीं कर पाता है तो यहाँ पर बहुत बड़ी प्रोब्लम बना देते हैं जैसे कि इस फॉन में देखने के लिए मिला है जो कि मैं फर्स टा जड़ से खतम कर दिया है और यहाँ पर सेकंडरी जो लाइन है मदर बॉर में बो भी यहाँ पर दिखने लगी है तो साइद यहाँ पर चार्जिंग जैक चैंज किया है लाइटर से यह फिर मॉममत्ती से तो उस टाइम यहाँ पर ज़्यादा हीट लगने की कारण यह जल है इतना बोड तो इसको हम रिपेर करेंगे और कोशिश करेंगे कि यह सपलता पूर्वक यहां पर रिपेर हो जाए और हमारा जो कस्टमर का प्रब्लम है बो सोल हो जाए तो इसके लिए हम पुरानी एलसीडी जो की एमुलेट डिस्प्ले आता है उसके पीछे एक कॉपर यहां पर प्रत्र लगी हुएती है कॉपर की जो की एमुलेट सेमसंग की डिस्प्ले में मिलता है जैसे की जे टू हो गया जे सेवन हो गया ए ट्वैंटी हो गया तो जितरे भी यहां पर जो एमुलेट दिस्प्ले आती है उसमें इस तरीकी की सीट मिल जाती है कॉपर की तो इसका जो दूसरी तरफ कार्बन लगा हुँ होता है तो उसको आप बिलेट से या किसी से भी इसे किलीन कर लेना है कुछ इस तरीका से तो यहां पर मैंने टेम बचाने के लिए और लेड़ी यहां पर ए कैसा ना आए तो अच्छी बात है नहीं तो आगर आता है तो आप रिपेर कर सकते हैं तो यहां पर देख सकते हैं कि मैं किलीन करके दिखा देता हूं एक बाद आपको कि यहां पर जो सेकंडरी लाइन है उसके भी यहां पर लैने दीख चुकी है इतना ज्यादा हीट लगा हम यहाँ पर solder mask से पहले जो secondary line है उसे हम cover करेंगे उसके बाद यहाँ पर हमारा जो pad है वो यहाँ पर बनाएंगे live आपको दिखाऊंगा तो यहाँ पर time लग सकता है थोड़ा सा जादा बर्ट हमारा जो problem है वो यहाँ पर sold हो जाएगा तो आप एक बार देख लेना अगर आए बात है तो अच्छी बात ही है नहीं तो पता किसे कैसे मान जो फोपकी पर है काम करते हैं पता किस तरीका से काम करते है तो यहाँ पर solder mask से पहले जहां पर cover करने है क्योंकि यहाँ पर Scholars cover कर लिना है तो इसको आपको पहले cover कर लिना है shoulder mask से यहाँ पर push कर दिना है अच्छी तरह से उसके बाद आपको जैसे मैं करके दखा रहा हूं उस तरीके से आपको यहाँ पर काम में लेना है और यह problem solve हो जाएगी और देखते हैं किया हमारे response में भी solve हो पाती है नहीं हो पाती है success हो पाती है और कितना success है तो जो भी काम होता है वो proper तरीका से success ही होता है बट कुछ काम ऐसे भी हो जाते हैं ज्यादा hard जुगाड ही रह जाते हैं तो देखते हैं यह जुगाड रहेगा या फिर हमारा जो काम है वो success रहेगा पका काम र ने वो बहुती ज़्यादा खराब कर दी है तो इस तरीके के शोप की पर पड़े हुए हैं अभी भी जो की चार्जिंग जैक, माइक, बहुत सारे ऐसे पार्ट्स हैं जो की लाइटर से या फिर मौमबती से अभी चेंज करते हैं और बैसे लाइटर से मौमबती से कर सकते हैं मौमबती तो पुरान हो गया उससे दुह बहुत निकलता है बट लाइटर से आप कर सकते हैं बट लाइटर से करने का तरीका भी आपको आना चाहिए जबी लाइटर यूज करना चाहिए क्योंकि लाइटर का जो टेंपरेचर है वो SMD से कई गोना फालतू होता है तो इसलि क्घू का खरीन को फैप लाइटर से जैश्यक या फिर कोई वीं कंपोंट्स चैन्ज करते हैं तो इसके पर मैं वीडियो बना दूँगा तो यहां पर ये थोड़ा पुस्व को रहा है तो यहां पर घूला सा वाइट कर लेती हैं वीडियो को रोक कर बनाओंगा क्योंकि व आप सीख लेना इस तरीके की तो यहाँ पर मैंने वीडियो को फूर्वेट कर दिया क्योंकि वीडियो बहुत बड़ा अब हो चुका था और यह छोटे-छोटे काम में कभी को बाद बहुत जादा टाइम लग जाता है तो मैंने वीडियो को फूर्वेट कर दिया है आप झाल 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 तो प्रण ये वीडियो मैंने कट कट करके बनाया है क्योंकि वीडियो बहुत ज्यादा लंबा हो चुका था इसलिए यहां पर वीडियो को थोड़ा कट करना पड़ा है तो इस तरीके से मैंने जो पैट बनाये थे उसका कटिंग भी कर लिया है कटिंग करने के बाद हमारे लिए जमपर लगाना होगा क्योंकि इसकी जो लाइन है वो ब्रेक है नीचे से भी तो हमारे लिए उपर से जमपर लगाना पड़ेगा जमपर वायर से उसके बाद इस पर सप्लाई है वो आ जाएगी और ये बटन है वो वर्क करने लगेंगे तो पैसे देखने में ऐसा ही लगता है कि हमारा जो पैड है वो ओर्जिनल जो फॉन के साथ का बना हुआ है उसी तरीकी से लगने लगा है तो अच्छे से वर्क करेगा देखने में तो अच्छा ही लग रहा है और यह आइडिया मेरे माइंड में आया तो कस्टमर कोट में रिटन कुप से कमाएं इस पर तो मैंने आप लोगों को भी पता चल जाएगा कि इस तरह के की भी प्रॉबलम मार्केट में आती है कुछ ऐसे बंदे पड़े हैं जो कि इस तरह के की प्रॉबलम कर देते हैं तो प्रण यहां पर एक मेरे साथ एक प्रॉबलम बहुत बड़ी आई ह यहां पर मेरा जो जमपर वाहर वो मेरे लिए यहां पर नहीं मिल पाया है तो यहां पर मैंने जो इस पी कराता है उसकी कौईल का वायर यूज किया है और यह पायर बहुत कच्चा होता है तो मैं कस्टमर को अभी मैं दिखाने के लिए इस वायर को यूज कर रहा हूँ बा बहुत ज्यादा हलका होता है तो आगर आप के पास कुछ इस तरीके के जंपर के लिए आता है तो यह वायर यूज ना करें यह वायर उस टाइम यूज किया जाता है किसी आइसी के पैड उखड गया है तो इस टाइम पैड बनाने के लिए क्योंकि ये बहुत ज़्यादा पतला और मुलाइम बाइर होता है तो इसकी लाइन को हम चेक कर लेते हैं तो लाइन है हमारी वर्क कर रही है बाकी का आप यहां पर नीचे की जो जीरो बटन का लाइन है वो हम नाइन बटन से, नो बटन से, नो नंबर की बटन से सपलाई देंगे बाकी का आपके पास कोई भी मदरबूर्बोर पड़ा हो तो उससे भी आप ट्रेस कर सकते हैं कि कौन सी लाइन कहां पर जा रही है तो मैं यहां पर जंपर कर दूँगा उसके बाद इस फॉन को के बाद भी अगर problem सुलना हो तो भाई मेहनत विकार है कभी कभा हो जाता है कि बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है और उससे success भी नहीं हो पाते हैं तो भाई काम करने में किया जाता है आपके पास time है कोई आपके पास phone नहीं है खाली समय में कर सकते हैं इस तरीकी की problem क customer खुस हो जाता है और नेक्स टाइम और भी बड़ा काम लेके आ सकता है तो यहाँ पर वीडियो को रुक कर मैंने jumper कर लिया है कुछ इस तरीके का दिखने के लिए मिल रहा है बट अभी भी यह कच्छा काम है तो इसके लिए हम यहाँ पर जो वाईल लगाया है उसके लिए यहाँ पर आप इसकी टेस्टिंग की बारी है तो यहाँ पर हम टेस्टिंग कर लेते हैं क्या हमारी जो प्रॉब्लम है बोज सौल हो पाई है या नहीं हो पाई है तो इस मदर बोड को हम इसकी वाड़ी में लगाके ओन कर लेती है तो यहाँ पर फॉन को मैंने ओन कर लिया मैं मेच कर लेता हूँ उसके बाद यहां पर देखते हैं यह पैड है वो वर्क करना चाहिए तो यहां पर देख सकते हैं अच्छे से आप वर्क कर रहा है हमारे सारी बटने वो वर्क कर रहे हैं तो इस तरह के से यह प्रोबलम मैंने सॉल की है अगर आपको वीडियो पसंद तो वीडियो को जाईज जादे लाइक कर दीण है और चैपन यूर तो चैंको सस्क्राब करके बेल आईकन दबा देना है और हो सकते तो इस वीडियो को सेर्वी कर देना क्योंकि इसमें बहुत जादा टाइम लगा है तो मिलते किसी नेक्स्ट वीडियो में thank for watching